Welcome students. Mathematics for class 11, chapter 1, chapter name is sets. तो फर्स्ट सबसे पहले हम बात करते हैं what is set and then we start the exercise, right. So सबसे पहले बात करें कि सेट क्या होते हैं, व्हाट इज सेट, सेट की डेफिनेशन क्या है और इसका रियल लाइफ में कहाँ पर प्रयोग होगा। चलिए, answer is set is well defined collection of object. Set क्या है? Well defined collection of objects है, यानी कि ऑब्जेक्ट्स जो हैं अगर उसे हम कलेक्ट करें, ऑब्जेक्ट्स नंबर भी हो सकते हैं, नेम भी हो सकते हैं, अल्फ़ाबेट्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। तो ऑब्जेक्ट्स की जो कलेक्शन है वो वेल डिफाइंड होनी चाहिए। अब प्रश्न उठता है कि वेल डिफाइंड का मतलब क्या है। Here well defined means collection should not change from person to person, यानी कि जो आपने कलेक्शन करी है ऑब्जेक्ट की वो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं करनी चाहिए। सर बात समझ में नहीं आई, चलिए फिर से देखते हैं कि जो वेल डिफाइंड का अर्थ है जो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हैं जिसे आप कलेक्ट करेंगे, जो संख्याएँ हैं, जो अल्फ़ाबेट्स हैं जिसको आप कलेक्ट करेंगे पर्सन टू पर्सन, यानी कि स्टूडेंट टू स्टूडेंट्स वेरी नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जांपल हम देखते हैं, for example collection of top 5 fruits name of India. India के किन्हीं 5 फ्रूट्स के नाम जो टॉप हैं उनके नाम लिखने हैं। हम भी कुछ लिख सकते हैं, आप भी कुछ लिख सकते हैं। लेट अस सी, मोनू ने लिखा mango, orange, banana, kiwi and watermelon, and Sonu ने लिखा grapes, litchi, guava, orange and apple. Now here हमने क्या देखा कि मोनू ने जो टॉप 5 फ्रूट्स नेम लिखे, सोनू ने जो लिखे, दोनों अलग-अलग हैं। तो पर्सन टू पर्सन वेरी यहाँ हो गया। और जबकि सेट की परिभाषा कही गई है कि it is a collection of well defined object, so it's not change from person to person. तो यहाँ पर्सन टू पर्सन चेंज हो चुका है, इसलिए ये जो लाइन लिखी गई है इसे नॉट ए सेट। ये collection of top 5 fruits name of India is not a set, ये सेट नहीं है। तो फिर कौन सी चीज़ सेट हो सकती है? से अगर another example, odd natural numbers less than 10। हम सभी जानते हैं कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं। नेचुरल नंबर मीन्स काउंटिंग, यानी कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9, लेस देन 10 लिखा है, यानी कि 10 से कम। सो 1 से लेकर 9 तक की सभी संख्याओं को नेचुरल नंबर कहते हैं। लेकिन कहा गया है ऑड, ऑड का मतलब विषम, यानी कि 1 3 5 7 9 ये होंगे। अब ये जो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं कर सकते। अगर इसका जवाब मोनू ने 13579 लिखा है तो सोनू को भी 13579 ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि ऑड नेचुरल नंबर्स ही होते हैं।
तो यहाँ पर पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं हुआ। It means odd natural numbers का जो कलेक्शन है वो सेट है। तो पहले तो हमें समझ रहे हैं कि कौन सी लाइन हम लिख रहे हैं जो सेट है और कौन सी सेट नहीं है, हम इसकी बात कर रहे हैं अभी। एक एग्जाम्पल और देखते हैं, vowels in English alphabets. English alphabets हम जानते हैं ए से लेकर जेड तक 26 अक्षर होते हैं। इनमें से 5 अल्फ़ाबेट्स जो ऐसे हैं ए ई आई ओ यू, ये वॉवेल्स हैं। तो अगर हम कहें कि collection of vowels in English alphabet, तो इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जो वॉवेल्स हैं उसकी कलेक्शन करी जाए तो मोनू का भी answer A E I O U होगा और सोनू का भी A E I O U होगा, करेक्ट। तो ये एक सेट है। पिक्चर अपने माइंड में फिट करिए। आपने मैथ को समझने से ज़्यादा देखना है। आप देखिए कि क्या लिखा जा रहा है। तो लिखा ये जा रहा है कि वॉवेल्स इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स एक सेट है। ये जो लाइन लिखी गई है वो एक कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट है और ये वेल डिफाइंड है, सो ये एक सेट भी है। Now solution of x square equal to four, x square equal to four का solution यानी कि इसका हल। अब अगर हम इसका हल करने की कोशिश करें तो x बराबर क्या होगा, अंडर रूट फोर, क्योंकि स्क्वायर को हटाने से ये अंडर रूट हो जाएगा, और x की वैल्यू क्या आ जाएगी फिर प्लस माइनस टू। किसी भी संख्या का अगर अंडर रूट निकाला जाए तो उसका आंसर प्लस और माइनस दोनों में होता है, क्योंकि प्लस टू को प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा, माइनस टू को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी फोर आएगा। तो x की दो वैल्यू आई, एक प्लस टू आया और एक माइनस टू आया। अब इसे कोई भी मैथमेटिशियन करे, चाहे वो मोनू हो या सोनू हो, उसका आंसर क्या आएगा, माइनस टू एंड टू। सोनू का भी answer minus two and two. तो यहाँ दोनों का जो कलेक्शन है ऑब्जेक्ट का वेल डिफाइंड है, इसका मतलब ये लाइन क्या है, सेट है। तो कुल मिलाकर ये समझ में आना कि कौन सी लाइन सेट है कौन सी नहीं, ये समझ में आ गया। अब इसे रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, ठीक है। तो आइए हम देखें how to represent a sets, यानी रिप्रेजेंट मीन्स लिखना, कैसे लिखा जाए सेट को, जो आपके एक्सरसाइज में आएंगे। तो सेट को जो हम लिखते हैं, आइए वैसे यहाँ पर one three five seven nine, one three five seven nine ये दो लिखे हुए थे मोनू और सोनू ने। तो इसे अगर लिखना हो सेट के रूप में तो हम इस प्रकार से लिखते हैं। मीन्स सेट ए, यहाँ पर इस सेट का नाम है ए, कैपिटल में लिखा गया सेट ए करली ब्रैकेट्स में one three five seven nine. One three five one जो है वो एलिमेंट है ए का, थ्री भी एलिमेंट है, फाइव भी एलिमेंट है या ऑब्जेक्ट है या मेंबर है, राइट। ये सभी उसके मेंबर्स कहे जा सकते हैं। तो one three five seven nine are the members of set A. तो सेट को लिखने का तरीका ये है। सेकंड देखिए, ए ई आई ओ को लिखने का तरीका क्या होगा? Like that, very simple. Curly bracket में आपने बंद करना है, एलिमेंट्स को अपने कॉमा के अंदर लिखना है, यानी कि हर एलिमेंट के बाद एक कॉमा का साइन होगा और उसे एंड पढ़ना है, one and E and like that. अब आइए थर्ड, यहाँ पर हम क्या करेंगे, C equals to my curly bracket से माइनस टू एंड टू। ये माइनस टू और टू क्या है, ये एलिमेंट्स है किसके, सेट सी के। ए बी सी अपने मन से आप कोई भी नाम लिख सकते हैं, या अगर आपको दिया गया है सब में तो उसका यूज़ करना है। तो अब यहाँ पर कुल मिलाकर हमने क्या देखा, सेट क्या होते हैं, सेट को जो लिखा जाएगा वो सेट है या नहीं ये पहचानना और उसको रिप्रेजेंट करना। तो आइए इसकी बात देखते हैं हम लोग इसके आगे। सेट जो रिप्रेजेंट करते हैं वो टू फॉर्म में होते हैं। So set is represented in two forms. इसका नाम क्या है, एक पहला सेट बिल्डर फॉर्म और दूसरा है रोस्टर फॉर्म। रोस्टर फॉर्म को टेबुलर फॉर्म भी कह देते हैं। तो रेस्टर, बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म, इन्हें देखें जरा ध्यान से ये क्या होते हैं। आइए अब यहाँ पर लिखा गया है और इसको रीड कैसे करना है। कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर एक स्टेटमेंट, एक डिफाइन लिखा गया है, डेफिनेशन लिखी गई है। एक्स, एक्स एक वेरिएबल है, इसकी कोई भी वैल्यू हो सकती है। एक्स, इसके बाद कोलन का साइन दिया है, कोलन के साइन को हमने सच दैट पढ़ना है। So x such that x is odd natural number less than 10। X एक वेरिएबल है जहां x की वैल्यू 10 से छोटी सभी नेचुरल नंबर्स हैं जो ऑड होगी। ध्यान दें, x is odd natural number less than 10, 10 से, से कम सभी नेचुरल नंबर्स, सभी प्राकृतिक संख्याएं जो विषम हैं, करेक्ट। अब यहाँ पर इसका हम डी कोड करें। देखिए important is set builder form, एक कोड लिखी गई है, इसे डी कोड करना है। नाउ कुछ और भी लाइन लिखते हैं। Let us see x such that x is vowels in English alphabets, x such that x is solution of x square equal to 4, x such that x is a letter of word school. ये सारी लाइनें जो लिखी गई हैं ये सेट बिल्डर फॉर्म के रूप में लिखी गई है। इसे हम प्रॉपर्टी फॉर्म भी कह सकते हैं कि एक प्रॉपर्टी लिखी गई है। आइए अब रोस्टर फॉर्म में देखें, इसको डी कोड करने का तरीका, क्योंकि हमें सम आएगा कि बिल्डर फॉर्म को रोस्टर फॉर्म में डी कोड कीजिए या रोस्टर फॉर्म को बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए। तो अब ये पहली जो लाइन है x such that x is odd natural number less than 10, इसे हम रोस्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे। A set A curly brackets one three five seven nine. ये one three five seven nine इसके मेंबर्स हैं सेट ए के, क्योंकि कहा गया था टेन से कम सभी नेचुरल नंबर जो ऑड है। One three five seven nine है, यहाँ पर टू नहीं आएगा, फोर भी नहीं आएगा, क्योंकि ये नेचुरल नंबर तो है लेकिन ऑड नहीं है, ये इवन है, राइट। दूसरे में देखिए बी इक्वल्स टू हमने लिखा A E I O U English के अल्फ़ाबेट्स। सो इस प्रॉपर्टी सेट बिल्डर फॉर्म में जो स्टेटमेंट लिखे गए हैं उसकी प्रॉपर्टी को हम डी कोड कर रहे हैं और वही रोस्टर फॉर्म है। अभी भी बताया एक्स इक्वल टू फोर को हमने डी कोड कर दिया। अब यहाँ पर चौथे को जरा ध्यान से देखिए, X is letter word school, इसे हम लिख रहे हैं लाइक that. यहाँ पर एक ओ नहीं लिखा गया, इट मीन्स जो एलिमेंट्स होते हैं वो रिपीट नहीं होते। यहाँ पर S C H O O L लिखना चाहिए था, लेकिन आपने रिपीट नहीं करना है। अगर same object, same element, same member अगर आता हो, चाहे वो संख्या में हो, चाहे अल्फ़ाबेट्स में हो, किसी में भी हो, उसे आपने रिपीट नहीं करना है, राइट। सो ये हो गए आपके रोस्टर फॉर्म। तो सेट बिल्डर फॉर्म की डेफिनेशन क्या हो गई? सेट बिल्डर फॉर्म का डेफिनेशन हो गई कि all the elements of a set possess a single common property which is not possessed by any element outside the set. क्या मतलब हुआ कि जितने भी एलिमेंट्स होंगे सेट बिल्डर फॉर्म में वो सभी एक ही कॉमन फैक्ट प्रॉपर्टी को लागू होंगे। उसमें हमने लिखा one three five seven nine, ये सभी लागू हो रहे हैं कि वन भी ऑड नेचुरल नंबर है, दस से भी कम है, थ्री जो है वो ऑड नेचुरल नंबर है, लेस देन टेन है, फाइव ऑड नेचुरल नंबर है, लेस देन टेन है। तो सभी में एक ही जैसी प्रॉपर्टी लागू हो रही है, कोई दूसरी प्रॉपर्टी की जो है इस सेट का हिस्सा नहीं बन सकती, राइट। रोस्टर फॉर्म का परिभाषा क्या है? रोस्टर फॉर्म में किन किन बातों को ध्यान में रखना है? सबसे पहली बात, set always represented by a capital letter. कोई भी सेट लिखना हो उसे आप कैपिटल लेटर में लिखेंगे, जैसे ए बी सी या और कुछ एन पी आर कुछ भी लिखें, वो कैपिटल लेटर में होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, जो एलिमेंट्स लिखे गए हैं वो हमेशा स्मॉल लेटर में लिखने हैं, जैसे ए ई आई ओ यू लिखा गया, ये कैपिटल में नहीं लिखना है। स्कूल में S C H O L लिखा गया, कैपिटल में नहीं लिखना है। सो एल एलिमेंट्स जो हैं हमेशा स्मॉल लेटर में लिखेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, element should not repeat. Element के नाम जो भी होंगे वो रिपीट नहीं होने चाहिए, चाहे दो बार आ गए हों, रिपीट नहीं होने चाहिए।
चौथी बात, all elements are enclosed within curly brackets, और जितने भी एलिमेंट्स हैं सभी को कर्ली ब्रैकेट्स में हमने बंद करना है। तो ये तो बातें हुई सेट, अ, बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म की बात। इनमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सिंबल भी आता है, उस सिंबल्स को देखें और उसके बारे में समझें। And concept of belongs to, इसे हम, अ, बिलोंग्स टू के कॉन्सेप्ट के नाम पे जानते हैं। तो इंपॉर्टेंट थिंग बिलोंग्स टू, क्या होता है बिलोंग्स टू? अभी मैंने लिखा एक रोस्टर फॉर्म में या टेबुलर फॉर्म में एक हमने सेट को लिखा, set A where, uh, elements of set A is 1 3 5 7 9। अब यहाँ पर 1 3 5 7 9 सभी क्या हैं? एलिमेंट्स हैं, सभी मेंबर्स हैं, किसके? ए के। तो यहाँ पर हम इसे अगर रीड करें तो इस प्रकार से रीड करेंगे, here 1 3 5 7 9 are elements of set, right. Now but इसे हम ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं, मेंबर भी कह सकते हैं। नाउ यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात है, हम अकेले 1 की बात करें तो अकेले 1 की बात करते हैं तो 1 इज एलिमेंट तो है सेट ए का, साथ में ये भी कह सकते हैं 1 is belongs to set A, 1 जो है वो सेट ए में बिलोंग्स करता है। तो इसे अब ये काफ़ी बड़ा वर्ड है, इसे शॉर्टकट में लिखने के लिए हम लिखते हैं 1 बिलोंग्स टू ए, एक सिंबल डाल दिया गया और इसे पढ़ना उसी तरह से है, 1 बिलोंग्स टू ए। ये जो सिंबल है इस प्रकार का निशान बना हुआ है, इसे आप ध्यान रखें, इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है। ये ग्रीक सिंबल है, एप्सिलॉन इसका नाम है, हम जनरल लैंग्वेज में इसे बिलोंग्स टू कहते हैं। अब आइए, two doesn't not, two doesn't not belongs to set A, right, two does not belongs to set A. यहाँ पर क्या है कि अगर हम 2 की बात करें तो 2 तो इसमें है ही नहीं, तो हम कह सकते हैं कि ये नॉट बिलोंग्स टू ए। तो इसे लिखने का तरीका क्या होगा, 2 not belongs to A, cross का निशान लगा देंगे। ये सिंबल इस प्रकार से है और इसका नाम है नॉट बिलोंग्स टू। तो कुल मिलाकर मैं ये समझ रहा हूँ कि इंट्रोडक्शंस के रिगार्डिंग आपने what is set, set builder form, roster form, set builder form कैसे लिखा जाता है, रोस्टर फॉर्म कैसे लिखा जाता है, उसके क्या नियम हैं, ये समझ चुके हैं, राइट। तो हम नेक्स्ट जो वीडियो देखेंगे उसमें एक्सरसाइज की बात करेंगे, right. So thank you, thank you very much.